शिष्टाचार। बच्चों, धैर्य से नीचे लिखे वाक्यों को पढ़कर चिंतन करो और अपने जीवन में उनका पालन करो। इनसे जीवन निर्मल एवं उत्तम बन जाएगा। बुद्धि तीव्र होगी। पास पड़ोस के सभी लोग तुम्हारे मित्र बन जाएंगे और तुम्हें आदर व प्यार देंगे। प्रातःकाल उठते ही माता-पिता एवं बड़ों के चरण स्पर्श करो और परिवार में सभी को नमस्ते करो। सभी के साथ प्रेम पूर्वक यथा योग्य व्यवहार करो। अपने से हीन किसी को न समझो। सदैव मधुर व सत्य वचन बोलो। जब दो बड़े व्यक्ति परस्पर बातें कर रहे हों, तब उनके बीच में मत बोलो। किसी वस्तु को बिना अनुमति के मत लो। सभा में योग्य स्थान पर शांतिपूर्वक बैठो। कोई बड़ा व्यक्ति आए तो खड़े होकर उसका आदर करो। उसके जाने पर मुख्य द्वार तक छोड़ने जाओ। किसी का अपमान मत करो, चाहे वह शत्रु ही क्यों न हो। बड़ों के साथ बातचीत करते समय श्रीमान एवं महोदय आदि शब्दों का प्रयोग करो। अपने शरीर एवं वस्त्र आदि को स्वच्छ तथा मन को सदैव प्रसन्न रखो। अच्छे बच्चों व लोगों की संगति अर्थात सत्संगति में रहो, कुसंग से बचो। दीन दुखियों की सहायता करो। सभी कार्य समय से करो तथा anusashan में रहने का abhyaas करो। क्रोध, ईर्ष्या, असत्य और ahankar जीवन के महान शत्रु हैं। इनसे सदैव दूर रहो। सभी कार्य धैर्यपूर्वक करो। असफलता से निराश न होकर फिर प्रयत्न में लग जाओ। गुरुओं का आदर करो। जीवन पर्यंत व्यायाम तथा स्वाध्याय करो।